Hello friends, this is Ravi Parmar और MRHelpEducation Support की आज की वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं share market का जो सेशन होता है और बेसिकली हम जो सेशन के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है pre opening market session. Means market जब खुलती है तो नौ बजे से नौ बजे से लेके नौ पंद्रह तक जो मार्केट रहती है इसे बोलते हैं Pre-Opening Market Session. तो Pre-Opening Market Session कैसे आया, कहाँ से लाया गया और इसका, इसको इम्प्लीमेंट क्यों किया गया। मार्केट में कई बार क्या होता है कि कुछ स्पेशल इवेंट होते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो merger and acquisition announcement by company. कोई कंपनी का मर्जर हुआ है या कोई कंपनी ने किसी और कंपनी को एक्वायर किया है, डीलिस्टिंग हुआ है स्टॉक का, या फिर कोई कंपनी का डी डेट रिस्ट्रक्चरिंग हुआ है, क्रेडिट रेटिंग डाउनग्रेड हुआ है। ऐसे कई सारी चीज़ें होती है जो इन्वेस्टर के माइंड में इम्पैक्ट डालती है और उसकी वजह से क्या होता है कि दूसरे दिन जब मार्केट खुलती है तो हैवी वॉलेटिलिटी दिखती है। तो ये हैवी वॉलेटिलिटी को कंट्रोल करने के लिए ही प्री मार्केट सेशन को एस्टैब्लिश किया गया है। हम ये भी बोल सकते हैं कि Pre-Opening Market Session इसलिए लाया गया है क्योंकि एक सही प्राइस जब भी मार्केट खुले तो एक स्टॉक की सही प्राइस हमको मिल सके। तो दोस्तों अब हम देखेंगे कि ये जो Pre-Opening Market Session होती है उसकी, आ, उसका जो ब्रेकअप पूरा कैसा होता है। पहला जो सेशन होता है उसमें ऑर्डर एग्जीक्यूट होती है, देन वो ऑर्डर को दूसरी सेशन में मैच किया जाता है और तीसरी सेशन में मार्केट खुलने से पहले उसको स्टेबलाइज किया जाता है। तो वो कौन-कौन से सेशन होते हैं देखते हैं। तो ये 15 मिनट में पहला जो सेशन रहता है वो होता है 9 बजे से लेके नौ बजकर आठ मिनट तक, मीन्स 8 मिनट का सेशन रहता है जिसे बोला जाता है ऑर्डर एंट्री सेशन। ये ऑर्डर में आप ऑर्डर बाय और सेल का ऑर्डर लगा सकते हो, ऑर्डर को मॉडिफाई करते हो या कैंसिल भी कर सकते हो, और ये 8 मिनट का रहता है। दूसरा जो सेशन रहता है जिसे बोला जाता है ऑर्डर मैचिंग सेशन, और ये रहता है 4 मिनट का, नौ बज के आठ मिनट से लेके नौ बज के बारह मिनट तक होता है। और इसमें कौन-कौन से टास्क परफॉर्म किए जाते हैं, तो ऑर्डर का मैचिंग किया जाता है, कंफर्म किया जाता है ऑर्डर को, साथ ही साथ, अ, ओपनिंग प्राइस जो होती है उसको भी कैलकुलेट किया जाता है। और जब ये ऑर्डर मैचिंग सेशन चल रहा है नौ बज के आठ मिनट से लेकर नौ बज के बारह मिनट तक, तब आप कोई भी ऑर्डर, तब आप ना ही बाय कर सकते हो, सेल कर सकते हो, ना कैंसिल कर सकते हो, ना ऑर्डर को मॉडिफाई कर सकते हो। तो सिंपली ये जो सेशन रहती है वो सिंपली ऑर्डर को मैच करने के लिए रहती है। देन तीसरा जो सेशन रहता है जिसका टाइमिंग होता है नौ बज के बारह मिनट से लेके नौ बज के पंद्रह मिनट तक, 3 मिनट का सेशन रहता है जिसे बोला जाता है बफर सेशन। ये सेशन में क्या होता है <clears throat> तो ये सेशन बफर सेशन इसलिए बोला जाता है क्योंकि पहले दो सेशन में अगर कोई एबनॉर्मेलिटी रह गई है तो उसको फुलफिल करने के लिए ये सेशन को एस्टाब्लिश किया गया है। और साथ ही साथ जब ये प्री ओपनिंग मार्केट से सीधा रेगुलर मार्केट में जाने वाला है तो उस वक्त उसको मार्केट को स्टेबिलाईज करने के लिए भी ये बफर सेशन को एस्टाब्लिश किया गया है। नाउ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि जब मार्केट खुलती है तो एक स्टॉक की प्राइस कैसे डिटरमाइन होती है कि उसकी ये स्टॉक की opening price कैसी रहेगी। तो दोस्तों उसको देखने के लिए हमें सिंपली समझना पड़ेगा कि यहाँ पे जैसे बताया गया है कि during the pre opening market session call auction take takes order all orders and then arrives at the equilibrium price. तो एक इक्विलिब्रियम प्राइस पे आना पड़ता है ये प्री ओपनिंग सेशन के बाद। तो वो इक्विलिब्रियम प्राइस मींस एक बैलेंस प्राइस जो होती है वो बैलेंस प्राइस कैसे डिटरमाइन की जाती है। तो जो भी स्टॉक होता है वो स्टॉक की कितनी क्वांटिटी में कितनी डिमांड है और कितनी सप्लाई है और उसी के साथ उसकी जो प्राइस जो लगाई गई है वो जोड़ी जाती है। वो डिटरमाइन करने के बाद ही उसकी बैलेंस प्राइस निकाली जाती है, जिसे ही बोला गया है यहाँ पे इक्विलिब्रियम प्राइस। तो वो दोस्तों आप ये थियरी में अगर पढ़ोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा ठीक से, इसीलिए हमने एक केस ले रखा है कि समझ लीजिए कि एक जो स्टॉक है एक्स स्टॉक है जिसकी क्लोजिंग प्राइस कल की प्राइस थी सौ रुपये और आज जब Pre-Opening Market Session में क्या हुआ तो वहाँ पे अलग-अलग की प्राइस आपको दे, आप देख सकते हो ऑक्शन में एक सौ दो रुपये, एक सौ चार रुपये, एक सौ पाँच रुपये, नाइन्टी सेवन और नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो ये सारी उसकी ऑक्शन लगाई गई है। वहाँ पे आप लग सकते देख सकते हो कि ऑर्डर बुक कितने कितने ऑर्डर बुक किए गए हैं। तो बाय के लिए आप देख सकते हो एक कॉलम अलग दिया गया है, हर एक प्राइस के लिए बाय के लिए कितने कितने ऑर्डर लगाए गए हैं और सेल के लिए कितने ऑर्डर लगाए गए हैं वो भी देख सकते हो। तो आप देख सकते हो पहली जो प्राइस है 102 की, वहाँ पे आप देख सकते हो कि सेल, सेल के लिए वहाँ पे कितने, कितने ट्रेडर्स है 985 और डिमांड की जा रही है 3400 की डिमांड की जा रही है। तो अभी सप्लाई सेल करने वाले ही कम है तो बाय कितना कर सकते हैं, वो मैक्सिमम बाय कर सकते हैं 985। तो मैक्सिमम ट्रेडेबल वैल्यू कितनी हो गई 985। तो अनमैच ऑर्डर कितने रहे, बाकी के जो भी ऑर्डर है वो अनमैच हो जाएंगे। वो हुई एक 102 की जो मीन्स स्टॉक प्राइस है उसके लिए ये डिटरमाइन किया गया। वैसे आप सभी जो स्टॉक प्राइस है उसमें डिटरमाइन करोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि पहली जो 102 के लिए हमें वैल्यू मिली है, मैक्सिमम ट्रेडेबल क्वांटिटी मिली है 985। वैसे आप देखो 21,000, 9,000, 5,000 और 25,000।
तो मैक्सिमम ट्रेडेबल क्वांटिटी अगर देखोगे और ये सारी प्राइस जो पांच प्राइस लगा गई उसमें सबसे ज़्यादा कौन सी प्राइस पे मैक्सिमम ट्रेडेबल क्वांटिटी है, तो वो है twenty five thousand. Twenty five thousand अगर आप देखोगे वो मैक्सिमम ट्रेडेबल क्वांटिटी हुई और वहाँ पे स्टॉक की प्राइस क्या है, नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो वो होगी हमारी इक्विलिब्रियम प्राइस। मीन्स मार्केट जब ओपन होगा तो ये स्टॉक के लिए उसकी ओपनिंग प्राइस होगी नाइन्टी नाइन रुपीज़। वैसे अगर हम दूसरा एग्जांपल लेंगे तो उसमें आप देख सकते हो कि दो जगह पे मैक्सिमम ट्रेडेबल क्वांटिटी आपको देखने को मिल रही है twenty five thousand, twenty five thousand. एक है एक सौ चार की स्टॉक प्राइस और दूसरी है नाइन्टी नाइन की। तो ये वक्त पे यहाँ पे आप कौन सी प्राइस कंसिडर करेंगे, तो जिसमें कम अनमैच ऑर्डर होंगे और वो अनमैच ऑर्डर कम कहाँ पे है, एक सौ चार की प्राइस पे पाँच हज़ार है। ओके, तो वो वाली एक सौ चार की जो प्राइस है वो इक्विलिब्रियम प्राइस कंसिडर की जाएगी और मार्केट की जो, सॉरी स्टॉक की जो ओपनिंग प्राइस होगी वो वन जीरो फोर रहेगी। अच्छा, ऐसे ही हम तीसरा एग्जाम्पल अगर देखेंगे तो वहां पे आप देख सकोगे कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की मैक्सिमम ट्रेडेबल क्वांटिटी तो दिख रही है हमें और उसके सामने दस हजार की अनमैच, दोनों तरफ आप एक सौ चार की प्राइस पे देखोगे और नाइन्टी नाइन की प्राइस पे देखोगे, दोनों जगह पे आप देखोगे कि अनमैच ऑर्डर सेम है ना। अब यहाँ पे क्या करेंगे, क्योंकि यहाँ पे कम अनमैच ऑर्डर हो गए वो कंसिडर किया था आगे, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हमें ये देखना है कि जो भी स्टॉक की प्राइस पिछले पिछले दिन की स्टॉक के प्राइस के क्लोज प्राइस से जो नज़दीक होगा वो स्टॉक प्राइस कंसिडर की जाएगी। तो वो है नाइन्टी नाइन, क्योंकि एक सौ चार ज़्यादा है, सौ से ज़्यादा है, निन्यानवे उससे थोड़ा क्लोज है, तो नाइन्टी नाइन की प्राइस वो इक्विलिब्रियम प्राइस समझी जाएगी और वो होगी स्टॉक की ओपनिंग प्राइस। वैसे ही केस नंबर फोर देखेंगे तो वहां पे भी आप देखोगे कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की जो मैक्सिमम ट्रेडेबल क्वांटिटी है वो आपको एक सौ चार की प्राइस और नाइन्टी सिक्स की प्राइस दोनों पे देखने को मिलेगी और दोनों के अनमैच ऑर्डर की अनमैच ऑर्डर की जो नंबर्स है वो भी सेम है। तो अब यहाँ पे क्या करेगी, यहाँ के वो कैसे कंसिडर करेंगे कि इक्विलिब्रियम प्राइस कौन सी रहेगी। तो दोस्तों ऐसे वक्त में अगर क्लोज प्राइस भी देखेंगे हम तो एक सौ सौ से नज़दीक एक सौ चार भी नहीं है और नाइन्टी सिक्स, दोनों चार चार पॉइंट पे खड़े हैं। तो अभी यहाँ पे क्या करेंगे, तो इस वक्त पे जो प्रीवियस क्लोज मीन पिछले दिन की जो क्लोज प्राइस है उसी को ओपनिंग प्राइस कंसिडर किया जाएगा, वही रहेगी इक्विलिब्रियम प्राइस। तो दोस्तों ये थी पूरी प्री ओपनिंग सेशन की डिटेल। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you very much.